हेलो एवरीवन, आप सभी का The e nub पे स्वागत है। मैं vishwajeet singh. दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर में हम M A history M H I zero three lesson second कारण कार्य संबंध पढ़ने वाले हैं। दोस्तों ये लेसन इंपॉर्टेंट है। ये जो बुक है आपका MA History का M H I zero three histography इतिहास लेखन, ये भी इंपॉर्टेंट है। रीज़न क्या है कि अगर मान लो आप कभी कोई जर्नलिस्ट के तौर पर कोई वर्क करते हो, कोई इतिहासकार के तौर पर कोई वर्क करते हो इन फ्यूचर, तो वहाँ पे आप स्टडी करोगे, कोई भी केस स्टडी कर रहे हो तो वहाँ पे आप ये देखोगे, पता लगाने की कोशिश करोगे कि कोई भी घटना घटित हुई है तो उसके पीछे क्या कारण है, जो आपको इस चैप्टर में आपको समझ में आने वाला है। यहाँ पे ये कहा जाता है इस चैप्टर के अंदर में कि कोई भी घटना घटित होती है तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण होता है। आज मैं आपका M H I zero three का वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो इसके पीछे क्या कारण है कि आपने मुझे फोर्स किया कि सर ये वाला वीडियो बनाओ, ये वाली वीडियो की जरूरत है हमें, इसको बना के दो, जिसके कारण से मैं बना रहा हूँ। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो इसके पीछे क्या कारण है कि आपको जरूरत है अपनी, तो देख रहे हो, ठीक है। तो कोई भी घटना घटित होती है तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण होता है, वो हम इस चैप्टर के अंदर में पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर के अंदर में जो क्वेश्चंस बनते हैं मेनली एक क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बाकी तीन क्वेश्चन इसमें बनकर आते हैं। क्या बनकर आते हैं, छोटा सा चैप्टर है, फटाफट खत्म करेंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन बन के आता है कारण कार्य संबंध क्या है। सिंपल सा क्वेश्चन, आंसर लिखेंगे इसका फटाफट। और दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे बन के आ जाता है सामाजिक विज्ञान और कारण कार्य संबंध, दोनों के बीच में क्या रिलेशन है उसके बारे में हम बात करेंगे। तीसरा बन के आता है इतिहासकार और कारण कार्य संबंध का, इसके बीच में भी क्या रिलेशन है, ये क्वेश्चन। तीन क्वेश्चन बनते हैं, इंपॉर्टेंट है बुक, ठीक है। चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूं कारण कार्य संबंध होता क्या है, डेफिनेशन क्या है, इसकी परिभाषा हम क्या कहें, तो कहा जाता है कि किसी भी घटना के घटित होने में जो परिस्थितियां जिम्मेदार होती है उन्हें हम कारण कहते हैं। देखो कोई भी घटना घटित हुई तो उसकी जो उस समय की सर्कमस्टेंस परिस्थिति थी ना, जो जिम्मेदार है उस घटना को घटित करवाने में, उसको हम कारण करते हैं, कहते हैं। कारण के संपन्न होने से कार्य पूरा होता है। जैसे मान लो आपने बोला मुझे कि भैया मुझे इस वाले चैप्टर की वीडियो चाहिए, वीडियो चाहिए, वीडियो चाहिए। मैंने बोला आप सब्सक्राइब करो, करते हैं वीडियो लेकर आते हैं, आप सबने सब्सक्राइब किया, अगर नहीं किया तो कर लीजिएगा, ठीक है। तो आपने मुझे कारण दिया, बना के दिया कारण कि भैया मुझे जरूरत है। अब उस कारण के संपन्न होने से ही ये वाला कार्य जो मैं अभी वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ, ये कार्य हुआ, ठीक है। तो कारण जो भी परिस्थितियां जिम्मेदार रही, आपको जरूरत थी, आपने जिम्मेदार परिस्थितियों के हिसाब से उस समय डिमांड करा, अब मैंने आपको सप्लाई किया, ठीक है। तो जो भी परिस्थितियां रही, परिस्थितियों के जिम्मेदार कारण के कारण से कार्य संपन्न होता है, ठीक है। ये दोनों ही कार्य और कारण दो, दो एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, इसकी तरह से हम देखते हैं, ठीक है। इस वाले आंसर के अंदर में जो कारण कार्य संबंध का जब आंसर लिखोगे तो यहाँ पे जो भी इतिहासकार का नाम आएगा आप उसको ध्यान रखना, क्योंकि उनके नाम को लिखकर जब आप दिखाओगे तो बहुत अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। यहाँ पे एक नाम आता है ई एच कार का, ठीक है, ई एच कार, ठीक है, ऐसी मैंने लिख दिया है ई एच कार, आपको याद रखना है क्योंकि लेक्चर बेस में बोलने वाला हूँ, इसमें आप ध्यान से सुनना बस। ई एच कार का नाम आता है। ई एच कार कहते हैं कि इतिहास का अध्ययन कारणों के अध्ययन है। इतिहास का जब आप स्टडी करते हो ना, तो वहां पे आप हिस्ट्री नहीं स्टडी कर रहे हो, वहां पे कारणों को स्टडी कर रहे हो कि ये कारण कैसे हुआ। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, हम ये नहीं कहते फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, हम वो पढ़ते हैं फर्स्ट वर्ल्ड हुआ क्यों, ठीक है, वहां पे हम कारणों को पढ़ रहे हैं, क्या सर्कमस्टेंस जिम्मेदार थी उस समय पे जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ, ठीक है, सेकंड वर्ल्ड वॉर क्यों हुआ, ठीक है, आज यूक्रेन और रसिया के बीच में युद्ध हो रहा है तो क्यों हुआ, हम वहां पे कारण को स्टडी करते हैं, ठीक है। आप कोई भी क्वेश्चन लेके देख लो हिस्ट्री का, वहां पे हमेशा कारणों का स्टडी किया जाता है। ई एच कार ने ये बोला, ठीक है, समझ में आता है। वहीं पर अरस्तु जो एक बहुत बड़े विचारक के तौर पे देखे गए, ठीक है, फादर ऑफ पॉलिटिक्स के नाम से भी जाने जाते हैं अरस्तु। अरस्तु ने क्या कहा, अरस्तु का मानना था, अरस्तु ने कहा कि भाई कार्य कारण के संबंध में कहीं कारणों का अभाव किसी घटना का घटित होना संभव नहीं है। जैसे अगर मान लो कोई कहता है ना कि यार बिना कारण के भी कार्य हो सकता है, बिना कोई कारण के भी कार्य हो सकता है। जैसे अब कई बार सपोज करो फॉर एग्जांपल आपने किसी दोस्त से पूछा कि यार तूने उसे क्यों मारा, बोला ऐसे ही मार दिया। तो ये जस्ट एग्जाम्पल है, कई बार बच्चे कह रहे होते हैं कि सर आप टॉपिक से भटक रहे हो, तो एग्जाम्पल है क्योंकि कई बार मुझे ऐसा फील होता है कि एग्जाम्पल्स आपको जोड़ के रखता है टॉपिक से। तो एक फ्रेंड ने आपको, एक फ्रेंड ने ए फ्रेंड ने बी को मारा, ठीक है, आपने पूछा ए से भाई क्यों मारा, तो उसने बोला ऐसे ही मार दिया बस, कोई बिना कोई कारण के ही, ठीक है। पर अरस्तु कहते हैं कि कोई भी अगर घटना घटित हो रही है तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण होता ही होता है, बिना कोई कारण के कोई घटना घटित हो ही नहीं सकती है, उन्होंने ये बोला। उनके वर्ड्स में कहा जाए तो क्या कहा, कहा कहते हैं कि अरस्तु ने कार्य कारण के संबंध में कहा कि कारणों के अभाव में, कारणों के अभाव मतलब कारण की जब कमी हो, किसी भी घटना का होना या कार्य का संभव ही नहीं है, ठीक है। जब कारणों का अभाव होगा तो घटना घटित हो ही नहीं सकती। अगर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पे चीज़ें उस तरह की नहीं रहती तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर होता ही नहीं, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर नहीं होता तो सेकंड वर्ल्ड वॉर भी नहीं होता, ठीक है। तो ये चीज़ें देखने के लिए मिलती है हमें दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूँ इस वाले चैप्टर के अंदर में ही, इसी टॉपिक के अंदर में, तो यहाँ पे और भी कई सारे विचारक आते हैं जिन्होंने कार्य कारण संबंध को सपोर्ट भी किया और उसके अगेंस्ट भी खड़े रहे। जहाँ पे एक आते हैं हेरोडेक, ठीक है, हेरोडेक्स करके एक विचारक आते हैं, ठीक है, उनका नाम देख लेते हैं एक बार, हेरोडोटस, हेरोडोटस ऐसा करके नाम है इनका, ठीक है, हेरोडोटस करके इन्होंने जो कार्य कारण संबंध है उसको सहमति दी कि कार्य कारण संबंध हिस्ट्री के अंदर में जरूरी है। जब आप इतिहास लेखन की बात करते हो, इतिहास के जो घटना है उसके अध्ययन की बात करते हैं, तो वहाँ पे कारणों के बारे में जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि हम कारणों से ही सीखते हैं कि इस तरह की परिस्थितियाँ जिम्मेदार थी तो आगे हम उसको ना दोहराएं जिससे हम चीज़ें को बच सकें। वहीं पर एक थूसी करके एक आते हैं, थूसी देश करके एक आते हैं विचारक इतिहासकार, ठीक है, उनका भी नाम देख लेते हैं, थूसी ये आते हैं, इन्होंने कार्य कारण संबंध को नहीं माना, ठीक है, इन्होंने उसको नकारा। इन्होंने क्या कहते हैं कि उससे कार्य कारण संबंध का पूर्ण ज्ञान नहीं था। जो ये इन्होंने आरोप लगाया, थुसीदे इतिहासकार थे, इन्होंने कार्य कारण संबंध को मानने से इनकार किया, पर जो बाकी इतिहासकार थे उन्होंने क्या बोला कि इनको शायद इसका ज्ञान ही नहीं है, कार्य कारण संबंध का ज्ञान ही नहीं है, तो इसके बारे में भी ऐसा कहा गया है, जिसके कारण से कार्य कारण संबंध को सही से व्याख्या नहीं कर पाए, ज्ञान नहीं है इसके कारण से व्याख्या नहीं कर पाए, क्योंकि ज़्यादातर इतिहासकारों का कार्य कारण संबंध की तरफ झुकाव ज़्यादा देखने के लिए मिलता है, ठीक है। वहीं पे जी बैरक करके एक और आ जाते हैं, जी बैरक लाइफ करके एक आते हैं, ठीक है। जी बैरक जी बैरक करके जो आते हैं उन्होंने क्या बोला, इतिहासकार को कारणों की चिंता नहीं करनी चाहिए। जो इतिहासकार हैं उनको कारणों की चिंता नहीं करनी चाहिए, उसे मात्र परिणामों पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए, जी बैरक का कहना था। पर यह उचित प्रतीक नहीं होता, क्योंकि जब तक आप कारणों को देखोगे नहीं आप परिणाम को मिल ही नहीं सकता, ठीक है। आप अगर मान लो यू पी एस सी क्लियर करना चाहते हो, यू पी एस सी क्लियर करना चाहते हो, तो ये कारण है ना आपका। जब तक आपके पास कारण ही नहीं होगा, आप अपने गली में मोहल्ले में प्रूफ करना चाहते हो, अपने पापा का नाम ऊंचा करना चाहते हो, आप Ma History में net क्लियर करना चाहते हो, पी एच डी करना चाहते हो, तो ये आपके पास एक कारण बना ना करने का। अगर कारण ही नहीं है तो परिणाम आपको मिलेगा ही नहीं। अब मैं ऐसे ही मजे में बस पढ़ा रहा हूँ, मेरा भी कोई मोटिव है ना पढ़ाने का कि अपना स्किल को इन्हेंस कर सकूँ, ठीक है। तो अगर मेरे पास वो मोटिव है तब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, अपना बेस्ट देने की कोशिश कर रहा हूँ, तब मैं उस रिजल्ट पे पहुंच पाऊंगा। अगर कारण ही नहीं है तो मैं रिजल्ट मिलेगा ही नहीं मुझे, ठीक है। अगर आपका मोटिव है कि आपको अच्छे नंबर लाना है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखोगे, आप आगे डेली वीडियो का अपडेट देखोगे, कोई क्वेश्चन आता है, डाउट आता है, तुरंत सोशल मीडिया पे कांटेक्ट करोगे, पूछोगे कि सर इस वाले क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, तब वो रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जी बैरक का कहना था कि हमें कारणों को अवॉइड करना चाहिए, ठीक है, कारणों को वो हमें डायरेक्ट परिणाम की चिंता करनी चाहिए। पर यहाँ पे कई सारे इतिहासकार इनके अगेंस्ट में खड़े होते हैं, कहते हैं कि बिना कारण के आप परिणाम को नहीं देख सकते, नहीं मिल सकता है। यहाँ पे एक ये भी कहा जाता है कारण एक परिस्थिति है, जो कारण है एक परिस्थिति है जो निश्चित घटना के होने में अनिवार्य बनाता है। कोई भी घटना घटित हो रही है, अगर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर घटित हुआ तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर घटित होने के पीछे क्या कारण था, तो तत्कालिक कारण के तौर पे देखा गया जो ऑस्ट्रिया के राजकुमार की हत्या हुई वो तत्कालिक कारण बना, ठीक है। तो अगर कोई घट कारण क्या है, एक परिस्थिति बनती है, तो अगर वो उस तरह की परिस्थिति नहीं बनती तो घटना कभी पूरी होती ही नहीं, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कभी पूरा होता ही नहीं, निश्चित कभी घटना घटती ही नहीं। सिंपल सी बात समझ में आता है। तो ये चार पांच मैंने विचारक के एक एक लाइन में मैंने इनके शॉर्ट्स बता दिए हैं कि इन्होंने ये बोला है, आपके बुक में अच्छे से दे रखा है, एक बार आप उसे स्टडी कर लेना जिससे आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। ज़्यादा बड़ा चैप्टर था नहीं तो इसलिए मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ आपको, जिससे आपको क्लियर हो, ठीक है। यहाँ पे दूसरी क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जिसमें सामाजिक और विज्ञान के कार्यकारण संबंध के बारे में बात करता है। इसकी बात करें तो यहाँ पे जो स्टुअर्ट मिल के एक विचारक आ जाते हैं, स्टुअर्ट मिल <clears throat> की बात करते हैं। इसमें यह कहा जाता है कि जैसे इतिहासकार में इतिहास की हिस्ट्री, अब जब हिस्ट्री की स्टडी करते हैं, कार्यकारण संबंध तो समझ में आ गया कि होता क्या है, ठीक है, पर सामाजिक समाज के अंदर में, सामाजिक विज्ञान के अंदर में क्या ये रोल प्ले करता है, जो आज की हमारी सोसाइटी है उसके अंदर में ये रोल प्ले करता है क्या।
<clears throat> तो देखो यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया जाता है प्लासी के युद्ध का, ठीक है, जो सत्रह सौ सत्तावन में लड़ा गया। कहा जाता है कि अगर हम उसके कारणों को स्टडी करें तो, या फिर हम रीस्ट्रक्चर कर दें पूरा, तो वापस से रिक्रिएट करें उसके कारण को, तो संभव ही नहीं होगा कि हम वापस से उसी तरीके से जी पाएँ उस घटना को, ठीक है। कितना भी रिक्रिएट किया जाता है तो उस घटना को उस तरह से नहीं जी सकते। तो स्टुअर्ट मिल यहाँ पे दो तरह की चीज़ें, यहाँ पे दो विचारधाराएं देते हैं, ठीक है, जिसको हिंदी में बड़ा अजीब नाम दिया गया है, मैं उसी को लिखता हूँ क्योंकि ज़्यादातर हिंदू के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। उन्होंने कहा कि अगर कार्य कारण संबंध जो सामाजिक विज्ञान के अंदर में संभव नहीं है, क्योंकि हम किसी भी घटना का रिक्रिएट नहीं कर सकते हैं, जिसके कारण से उन्होंने दो प्रणाली की बात करी। कौन कौन सी प्रणाली की बात करी? तो पहली प्रणाली आ जाती है प्रदत्त, पहली प्रणाली आ जाती है प्रदत्त अवनय प्रणाली, अन्वय प्रणाली, ठीक है। दूसरी आ जाती है यहाँ पर, दूसरी आ जाती है आपका अन्वय प्रणाली डायरेक्ट, ठीक है। यहाँ पे प्रदत्त अन्वय प्रणाली और दूसरी अन्वय प्रणाली, ये दो तरह की चीजों के बारे में बात करी, जिसके अंदर में कहते हैं कि उन सभी परिस्थितियों की सूची। पहले वाले के अंदर में क्या कहा जाता है कि जैसे मान लो आप प्लासी के युद्ध के बारे में बात कर रहे हो तो आप रिक्रिएट करके तो चीजें देख नहीं सकते ना। जैसे आप सपोज करो एग्जाम्पल के लिए, आपके घर में आपका बच्चा है, वो कहता है कि पापा प्लासी का युद्ध हुआ कैसे था, ठीक है। तो आप क्या आप उसको लड़कर दिखाओगे कि इस तरह से हुआ था, या आप पूरे सेट तैयार करोगे कि इस तरह से युद्ध हुआ, क्या कारण थे वो बताओगे, ठीक है। तो वो सारा चीज़ रिक्रिएट करने में नई चीज़ें बन सकती हैं। तो यहाँ पे जॉन स्टुअर्ट मिल, जो स्टुअर्ट मिल करके जो इतिहासकार है, उन्होंने ये बोला कि दो तरीका है जिसके थ्रू आप उसको हिस्ट्री को क्रिएट कर सकते हो। कैसे? एक तो प्रदत्त अन्वय प्रणाली और दूसरा अन्वय प्रणाली। प्रदत्त प्रणाली के अंदर में क्या होता है कि जो भी कारण है उसकी एक सूची बना लो, लिस्ट बना लो, ठीक है। अगर लिस्ट बना लो, लिस्ट के अंदर के हिसाब से आप उसको चीज़ों को करते जाओ, ठीक है, आपका चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, समझ में आ जाएगा कि ये कारण जिम्मेदार थी, ठीक है। सूचीबद्ध तरीके से, ठीक है, परिस्थिति और घटना को दर्शाना, ठीक है, ये कहलाता है वहाँ पे प्रदत्त अन्वय प्रणाली। दूसरे वाले में कहता है कि प्रणाली में बस उस परिस्थिति को खोजा जाए, जो परिस्थिति जिस परिस्थिति के कारण जिम्मेदार था, ठीक है, यहाँ पे सिर्फ परिस्थिति को खोजा जाए और बस वो बता दिया जाए तो ये क्लियर हो जाता है। पहले वाले में पूरी लिस्ट बनाने के लिए कहा गया और दूसरे वाले में सिर्फ परिस्थिति को कहा गया। कंफ्यूजन हो रहा होगा थोड़ा सा आपको, इसलिए मैंने कहा था कि पहला वाला जो क्वेश्चन है कार्य कारण संबंध वो ही इंपॉर्टेंट है, बाकी दो उतना नॉर्मल है, ठीक है। यहाँ पे नॉर्मली ये पूछा जा रहा है कि जो कार्य कारण संबंध का उपयोग सामाजिक विज्ञान में किस प्रकार से होता है, सामाजिक विज्ञान जो सोशल लाइफ है हमारी उसमें किस तरह से होता है, सोशल साइंस में किस तरह से यूज होता है। तो यहाँ पर यह कहा जाता है कि हम चीज़ों को रिक्रिएट नहीं कर सकते। हिस्ट्री में क्या है, कारण कार्य को संबंध को हम अनुमान लगाते हैं, ठीक है, अनुमान लगाते हैं, उसके अनुभव के हिसाब से हम अपना चीज़ें क्रिएट करते हैं, बट यहाँ पे ये चीज़ें वर्क नहीं करती है। तो स्टुअर्ट मिल जैसे इतिहासकारों ने क्या बोला कि यहाँ पे दो तरीका है, प्रदत्त अन्वय प्रणाली और अन्वय प्रणाली। प्रदत्त अन्वय प्रणाली के अंदर में हम लिस्ट बना ले कि क्या क्या कारण थे जिम्मेदार, ठीक है, जिसके कारण से घटना घटित हुई, जिससे आप उस घटना को रिक्रिएट करके अनुमान के हिसाब से आप बता सकते हो। दूसरा ये कि डायरेक्ट जो मेन परिस्थिति थी उस समय की परिस्थिति किस तरह थी, परिस्थिति को क्रिएट नहीं किया जा सकता पर परिस्थिति को समझा जा सकता है, तो उसको समझने की कोशिश करें तो आप चीज़ों को समझ सकते हैं।
समझ में आता है? ये दूसरा वाला पॉइंट हमारा क्लियर हो जाता है। तीसरा यहाँ पे आ जाता है इतिहासकार और कार्य कारण संबंध के बारे में बात करें। इतिहासकार जो भी हैं, इतिहासकार में कहा जाता है कि इतिहास के विज्ञान के अनुभववादी सिद्धांतों का व्याख्या एक अनुमान से जुड़े एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। कोई भी इतिहासकार जो होता है वो हमेशा अपना अनुभववादी सिद्धांतों की बात करता है। अनुभववादी मतलब जो भी उसको अनुभव है। अगर आप पी एच डी कर लोगे ना Ma History के अंदर में, ठीक है, तो एमए हिस्ट्री के अंदर में जब पी एच डी कर लोगे तो किसी भी टॉपिक के ऊपर में जब आप बोलोगे, ठीक है, तो आप अपने एक्सपीरियंस से बोलोगे कि मैंने ये पढ़ा है, मैंने ये चीज़ें देखा है। आप दो जने जाओगे जब हड़प्पा सब की साइट्स पे, ठीक है, जो इंडो सिविलाइजेशन की साइट्स है उस पर जाओगे, तो अगर आप पी एच डी कर रखे हो, बहुत बड़े इतिहासकार की और बढ़ रहे हो आप, तो उसको जो भी बोलोगे ना अपने एक्सपीरियंस से बोलोगे कि इस चीज़ का मतलब ये है। पर जो दूसरा वाला सिंपल सा आदमी है वो डायरेक्टली एक्सप्लेन कर देगा कि इसका मतलब ये बनता है, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरह से चीज़ें चलती हैं। तो यहाँ पे ये कहा जाता है कि इतिहास में विज्ञान के अनुभववादी सिद्धांतों का व्याख्या एक दूसरे के से जुड़े हुए हैं, ठीक है। इतिहासकार किसी भी आवश्यक कारणों का पता करने के लिए किसी भी घटना को वैसी ही परिस्थिति के साथ तुलना करते हैं। ये क्या करता है, अनुमान लगाते हैं, परिस्थिति के साथ तुलना करते हैं इतिहासकार। जैसे अभी मान लो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की हम बात करते हैं, तो फर्स्ट वर्ल्ड जैसी घटनाएं जो भी घटित हुई हैं उस समय की क्या परिस्थिति रही है उस चीज़ों को देखते हैं। अभी जैसे रसिया और यूक्रेन का, ठीक है, रसिया और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है, तो हम क्या देखते हैं कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी इस तरह की परिस्थिति थी, तो क्या इस तरह की परिस्थिति वापस से क्रिएट होने के कारण से वर्ल्ड वॉर थ्री हो सकता है क्या, ये भी हम देखते हैं, ठीक है। तो मतलब क्या करते हैं कि हम रसिया और यूक्रेन के करंट सिचुएशन को पास्ट के सिचुएशन से जोड़कर उस समय की परिस्थिति से तुलना करके हम देखते हैं, तो वो भी एक कार्य कारण संबंध का ही पार्ट में आ जाता है, यहाँ पे एक आ जाता है। इतिहासकार उत्तर ढूंढने का प्रयास करते हैं हमेशा, मतलब इतिहासकार की घटना जो भी होते हैं ना उनसे जुड़े हुए तीन प्रश्न रहते हैं इतिहासकार के पास। पहला तो वो उत्तर ढूंढने का प्रयास करते हैं कि इसका कारण क्या है, उत्तर क्या है। दूसरा वो यह प्रश्न की खोज करते हैं कि कब हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, ठीक है। तो इतिहासकार के पास तीन चीजें होती है, कब, क्यों, कैसे। आपकी छठी की जो बुक थी उसका नाम भी था हमारे अतीत कब क्यों कैसे। तो अतीत के अंदर में हम तीन ही चीज पढ़ते हैं, हिस्ट्री के अंदर में हम तीन ही चीज पढ़ते हैं, कब, क्यों, कैसे, ठीक है। और जब तक हम ये तीन चीज पढ़ रहे होते हैं ना, तब तक हमें कोई दिक्कत ही नहीं होती है, ठीक है। यही हिस्ट्री कहलाता है, ठीक है। तो इस तरह से चीजें यहाँ पे बताई गई हैं, समझ में आता है आपको, कोई डाउट नहीं होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए ये चीजें, ठीक है। तो ये यहाँ पर ये घटना इस तरह से हो जाती है, ये वाला चैप्टर यहीं पर है। ये तीन इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, तीनों को मैंने आपको ऑलमोस्ट बता दिया है, ठीक है, कि क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस वाले बुक के, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो समझ में आ रहा होगा। अगर कहीं पे भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। ये तीन क्वेश्चन है दोस्तों आपके लिए, ठीक है।
ये यहाँ पे आप देख पाओगे। पहला क्वेश्चन कार्य कारण संबंध क्या है, किसी घटना की प्रक्रिया को समझने के कैसे प्रयुक्त किया जा सकता है। जैसे अब कोई कारण घटना घटी है तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण होगा, तो कारण ही उस घटना के लिए, कार्य के लिए जिम्मेदार है, ये हम यहाँ पे दिखाते हैं, ठीक है। तो दूसरा क्वेश्चन ये वैज्ञानिक पद्धति वाला, सामाजिक विज्ञान वाला जो मैं बनाया बता रहा था आपको अभी, ठीक है, जिसमें जॉन स्टुअर्ट मिल के हमने दो थ्योरी को पढ़ी, प्रणाली को पढ़ी, जिसको स्टडी करने के लिए बताया मैंने। दूसरा यहाँ पे आता है इतिहासकार वाला, कार्य कारण संबंध इतिहासकार का, ठीक है। तो ये तीन क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है, जिसमें से पहला क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी इस बार आया हुआ था, तो इसको स्टडी कीजिए सही से, ठीक है। अगर कहीं पे भी किसी स्टूडेंट्स को डाउट है तो वो कमेंट करके पूछ सकता है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक्स दिए हुए वहाँ पे जाकर डायरेक्टली पूछ सकता है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, अगर वीडियो हमारी वैल्यूबल लग रही है आपको तो सब्सक्राइब जरूर करें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है, और लाइक करें, जिससे हमें मोटिवेशन हो, हम आगे बढ़ें, आपको और हेल्प मिले। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.